इस्राइल के प्रधानमंत्री बेन्यामिन नेतन्याहू बहुत बड़ी मुश्किल में फसके हैं फिलिस्तिन में मारे जा रहे लोगों को लेकर दुनिया भर से आ रही प्रिचिया से परिशान नेतन्याहू ने अब नई मुसीबत मोल ले ली है इस्राइल के एक चानल ने नेतन्याहू की आडियो क्लिप्स रिलीस की है इस आडियो क्लिप में नेतन्याहू ने जो कहा है वो आपको भी जरूर सुनना चाहिए इस क्लिप में एक और पीम नेतन्याहू है और दूसरी और उस शक्स की आवाज है जिसे हमास ने बंदग बना लिया था लेकिन अब रिलीस कर दिया है जबकि उसका बेटा अब भी हमास के कबजे में है इसरेल के प्रधान मतरी बिन्याहँ का टेप लीगड टेप लीगड के बाद मुची इसरेल में خलवली हमास के बंधक बना इसरेलियों पर नेतन्याहू का चोकाने वाला परदाफाश नेतन्याहू की बाते सुन भडके इसरेल के लोग इसरेल के प्रधानमंत्री बैञामी नेतन्याहू बहुत मुश्किल में फसके हैं फिल师्तीन में मारे जा रहे है लोगों को लेकर दुनिया भर से आ रही प्रतिक्रिया से परेशान नेतन्याहू ने अब नई मुसीवत मोल ले ली है इसरेल के एक चैनल ने नितनियाहू की आडियो क्लिप रिलीज की है इस आडियो क्लिप में नितनियाहू ने जो कहा है वो आपको भी जरूर सुनना चाहिए इस क्लीप में एक और पीम ने तन्याहू है और दूसी और उस शक्स की आवाज है जिसे हमास ने बंधक बना लिया था लेकिन अब रिलीज कर दिया है जिब्टो उसका बेटा अब भी हमास के सब्जे में है आप आजाद हो गए बधाई जी शुक्रिया हम दूसरे बंधकों को चुड़ाएंगे मेरा बेटा अब भी बंधक है हम बहुत बड़े मिशन में जूटे हैं मेरा बेटा हमें लिबनान और यमन से लड़ना है मेरा बेटा हमें इस्राइल की रक्षा करनी है मेरा बेटा पूरे इस्राइल में ये ओडियो क्लिप चलाई जा रही है ये साबित करने के लिए कि परधान मंतरी बिन्यामी नेतनियाहो को बंधक बनाए गए इस्राइल के लोगों की कितनी चिंता और फिक्र है हलाकि ये पहला उदारन नहीं है जिसमें नेतनियाहो को ये कहते सुना गया हो कि उन्हें बंधकों से ज़्यादा फिक्र देश की है दूसरे शब्दों में कहें तो हमास हिजबुला और हूथी विद्रुवियों के सर्वनाश की है इसके पहले भी इस्रेयल में बिन्यामिन की होस्टेस पॉलिशी को लेकर प्रदर्शन होती रहे हैं यहां तक की नेतनियाहो कैबिनेट में बंधक संकट को लेकर एक्शन पर फूट सामने आ चुकी है नेतनियाहो की घजा में भारी बंबारी हमास के चीफ इसमाईल हानिया और कमांडर मुहमद दाइफ को मौत के घाट उतारने के बावजूद बंधक संकट का कोई हल नहीं निकल सका है इस्रेयल की बड़ी अबादी अब कही न कही ये मानने लगी है कि नेतनियाहो बंधक संकट को सुलजाने के परती बहुत कंपीर नहीं है 7 अक्टूबर 2023 को हमास ने इस्रेयल पर हमला करके 201 काउन लोगों को बंधक बना लिया था उन्हें गजा ले गए 9 अबर 2023 में इस्रेयल हमास के बीच समझोते में 105 लोगों को छुड़ा लिया गया था 4 बंधकों को समझोते के पहले ही इस्रेयल ने रिहा कर दिया था जबकि इस्रेयली डिफेंस फोस का मानना है कि 34 बंधकों की मौत हो चुकी है जबकि 105 बंधकों को लेकर कहा जा रहा है कि वो हमास के कब्से में है बिन्यामी नेतनियाहु इस्रेल को बार बार भरोसा दिला रहे हैं कि वो बंधकों को छुडाने में कामयाप होंगे लेकिन गजा के युद्ध मैदान में नेतरियाहू का एक्षन देखकर इसरेली नेतरियाहू से बहुत नाराज है आडियो क्लिप बता रही है कि नेतरियाहू बंधकोकरी हाई से ज़ादा हमास के अंत पर फोकस कर रहे हैं और यही बात इसरेल के लोगों में आक्रोश पैदा कर रही है जलते गजा से जीत की सूचना की उमीद में बैठे नेतरियाहू को देश के भीतर से ही विरोध की खबरे मिल रही हैं नेतरियाहू इस वक्त चार मोर्चों पर गिरे हुए हैं पहला है हमास का सफाया की उनकी खस्म दूसरा मोर्चा है लिमनंट से हिस्बुल्ला के युद्ध का एला तीसरा है यमन के हुथिवी द्रोहियों की ओर से अटैक और चौता है घरेलू मोर्चे पर नेतनयाहू के खिलाफ उठती आवाज ही चौत अरफा गिरे नेतनयाहू के सामने सबसे बड़ी चिनौती ये घरेलू मोर्चा ही है क्योंकि देश में व्यवस्था फैलती है तो ये तत्य है कि जंग जीत कर भी नितनियाहु के हाथ नील बड़ा सन्नाटा ही आएगा बंधकों और लापता परिवारों के फोरम ने जून में भी देश भर में रहे लिया की नितनियाहु के आवास के बाहर प्रदर्शन किया था इसरेल और गजा के बीच लागतार चल रहे युद्ध के चलते इसरेल में जल जुनाओ की मांग भी उट रही है इसरेल में 2026 में चुराओं होने हैं लेकिन युद्ध को देखते हुए इसरेल में जल जुनाओ कराये जाने की मांग जोर पकड़ती दिख रही है इस्रेयल और गजा के बीच 7 अक्टूबर 2023 को युद्ध शुरू हुआ हमास ने युद्ध के शुरुआत की लेकिन जवावी हमले अभी तक इस्रेयल की तरफ से जारी है गजा पर हमले करने और बम दागने की वजह से अपने ही देश में नितन्याहु विरोध प्रदर्शन का साबना कर रहे हैं प्रदर्शनकारी नितन्याहो पर हमास के साथ बंधक गैदी अदला बदली समझोटा करने और गजा में युध को समाप्त करने के लिए लगातार दवाव डाल रहे हैं गाजा में युद्ध शुरू करने से पहले भी नितनियाहो को देश में न्याइक सुधार की अपनी विवादास्पदी औजनाओं के चलते विरोध का सामना करना पड़ा था जिसके चलते गाजा में युद्ध ने उनके लिए हालात और भी मुश्किल बना दिये गाजा में युद्ध शुरू हुए दस महीने हो गए हैं इसे युद्ध में अब तक 40,000 फिलिस्तिनी मारे गए हैं एक लाग से जादा लोग घायल हो चुके हैं माना जाता है कि 10,000 से अधिक लोग बंबारी वाले घरों के मल्बों के नीचे दवे हुए हैं इसके अलावा जो लोग घजा में अभी जिन्दा हैं वो भुखमरी का सामना कर रहे हैं खाना, पानी, बिजली और दवा जैसे बुनियादी चीजों की भारी कमी है जिसके चलते बहुत बड़ी अबादी को पोशन और बिमारियों से घिर गई है अंतराश्टिये नियाले ने इसरेल को नरसंगार का आरूपी कहा है लेकि नितन्याहू की दलील है कि आम फिलिस्तिनियों की मौत के लिए भी हमासी जिम्यतार है हमास के आतंकी आम फिलिस्तिनियों के बीच शुपकर अपनी जान बचाने के कोशिश करते हैं लिहाजा इसरेली डिफेंस फोस को उन जगों पर हमले के लिए मजबूर होना पड़ता है नितन्याहू के दिमाग में ये बात बहुत क्लियर है कि अब की बार हमास के बहाने हिजबुल्ला और हूथी जैसे परमानिंट दुश्मनों को सबक सिखाने के अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं बचा है नितन्याहू यही कर रहे हैं तिक्कत यह है कि युद्ध में बुरी तरफ हसने के कारण नितन्याहू इस्रेयली बंधों पर बहुत जादा ध्यान नहीं दे पा रहे हैं और नहीं हमास को अब तक अपनी शर्तों पर बंधों की रिहाई करने के लिए मजबूर कर पा रहे हैं इस्रेयल में एक बड़े तब के कमाना है कि युद्ध लंबा कीच रहा है और बंधों की रिहाई की कोई सूरत बनती नहीं दीख रही है मतलब नितन्याहू ने जिसके लिए युद्ध छेड़ा वो अपने मकसद से भटक गया है जिस आडियो क्लिप को लेकर नितन्याहू निशाने पर हैं उसमें नितन्याहू ये भी कह रहे हैं कि वो 7 अक्टूबर 2023 की तारीख को इस्रेयल की हार की तारीख नहीं मानती जब कि 7 अक्टूबर को हमले के लिए इस्रेयल की सुरक्षा के लिए जिम्यदार कई अधिकारी माफी माँग चुके हैं लेकिं नितन्याहू ने अब तक 7 अक्टूबर को ही सुरक्षा चूप की कोई जिम्यदारी नहीं ली है इसकी वज़े से भी लोगों में काफी गुच्सा है नेतनयाहू बीते 40 वर्षों से इस्रेल की सियासत की एक ताकतवर शक्सियत रहे हैं सहीवत राष्ट में इस्रेल का पक्ष मजबूती से रखने के बार नेतनयाहू 1996 में ओसलो शांती समझोते के विरोध के बुद्दे पर पहली बार देश के प्रधान मंत्री बने थी उसलो समझोते के तहट फिलिस्तिनियों के लिए एक अलग सुतंतर देश का प्रधान था लेकि नेतनयाहू अलग फिलिस्तिन देश के हमेशा से विरोधी रहे हैं नेतनयाहू इसके लिए अमेरिका से भी नाराजगी मोल लेते रहे हैं हमास के खात्मे के मकसद पर इसरेल के सभी लोग एक मत हैं लगभग पूरा इसरेल युद्ध का समर्थन करता है लेकिन जिस तरह से ये युद्ध लड़ा चा रहा है और जैसे अब तक सभी बंदों को छुड़ाया नहीं गया है उससे नेतनियाहू का सियासी करियर दाओं पर लग गया है